करेंगे करेंगे इसके फीचर्स के बाले में तो आपको और उसमें भी आपको बहुत अच्छे फीचर्स प्रोवाइड करते हैं तो अभी सबसे पहले हम लोग ग्राफिक्स देख लेंगे और फिर लोग डिसकर्स करेंगे इसके फीचर्स के बारे में तो आप सबसे पहले देख सकते हैं आपको दो मैट कलर में देखने मिल जाएगे एक रहेगा वह है सॉलिड मैट और दूसरा जो रहेगा वह है ब्लाक औ अब दो सरीके एक ग्राफिक चाहिए तो यह वाला आ जाएगा यहाँ पे एक रेड़ है यह रेड़ काईंड और ओर अवरेंज टाइप दीखेगा आपको और यहां पर अगें रेड वाइट और ब्लैक कॉंबिनेशन में आपको बहुत सारे देखने भी इसके बाद आपको फ्लो यिलो यिलो चाहिए तो उसमें भी तो अलग-अलग और ऑप्शन से सबसे पहले जो हैं वह है फ्लो यिलो रेड और वाइट कॉंबिनेशन और उसके पाद जो है वो है gray and flow yellow combination यह भी बहुत ही बढ़िया दिख रहा है इसके पाद हम लोग start करने वाले वह है features के साथ और यह क्यूँ प्राइस को justify करता है वह भी देख लेंगे तो सबसे पहला जो feature है वह है shell का तो shell में आपको polycarbonate shell सबसे पहले देखने मिल जाता है उसके आलावा आपको DOT certification इसमें मिल जाता है आप यहाँ पे देख सकते हो जो की US-rated certification रहता है और ISA अपना Indian standard certification जो रहता है वो भी आपको इसमें देखने मिल जाएगा जैसे मैंने का polycarbonate shell आपको इसमें देखने मिल जाएगा उसके आलावा आप देख सकते हो शाप cutting से पिछे वाले साइड आपको एक direct integrated spoiler मिल जाता है so that aerodynamically थोड़ा सा शाप रहेगा air cutting अच्छा रहेगा air cutting के लिए यहाँ पे आप देख सकते हो lines भी provide किया है so high speed पे आपको stability better मिल जाएगा फिर यहाँ पे आपको air wind के लिए उपर वाले side दो outlets देखने मिल जाते यह air wind के है फिर आगे वाले side आपको एक air wind के लिए मिल जाएगा और पिछे वाले side इसका exhaust मिलेगा जहाँ से air pass हो जाएगा फिर यहाँ पे आपको clear visor देखने मिल जाएगा यह पूरा clear visor आदा है with pin lock तो आप इसमें antifock भी attach कर सकते हो आपको pin lock system मिल जाएगा दोनों side pin lock रहेंगे अंदर वाले side आप फिर antifock attach कर सकते हो उसके अलावा wind deflector देखने मिल जाता है जहां से wind deflect होगा तो direct arc पे नहीं आएगा फिर नीचे वाले side देखोगे तो आपको chin curtain देखने मिल जाएगा यह फिर padding में आप देख सकते हो आपको अपर का एक और side के दो chick pads देखने मिल जाते तो यह होगे specification के बारे में बात and features के बारे में बात फिर आपको price बता देता हूँ और आपको क्यूँ इस helmet के लिए जाना चाहिए वो भी आपको बता दूँगा तो इसका जो price रहेगा वो है अगर आप plain color रहते हो तो 2550 अगर आप कोई भी graphics लेते हो यानि के color combination के साथ लेत तो अभी हम लोग देख लेते कि यह price को क्यू justify करता है अगर आपका budget 2000 रहेगा जिसमें आपको stud vega देखने मिल जाता है but stud vega helmet से वो आपको ABS material में देखने मिल जाएंगे मतलब उनका जो shell रहेगा वो ABS से build किया हुआ रहेगा and ABS anytime you know low quality का रहता है compare to polycarbonate but axis में आपको polycarbonate देखने मिल जाएंगा जो कि safety wise better option है तो अगर आपका 2000 budget रहेगा 500 to 900 extra डालो और आपको polycarbonate शेल देखने मिल जाता है इसके आलाव आपको डियोटी का certification देखने मिल जाता है ISI भी देखने मिल जाता है इसमें weight 1500 gram तक ही है which is manageable आपको एक बहुत अच्छा loop देखने मिल जाता ह है helmet का small shell है ज्यादा भी बड़ा नहीं है तो शेल के वाइस भी अच्छा कासा है पिलोग system देखने मिल जाता है आप antifog attach कर सकते हो जो कि आप stud vega में नहीं कर पाऊंगे इवन steelbird में भी सेम इसके अलवा आपको सब spares देखने मिल जाएंगे spares आपको सब मिल जाएंगे एक helmet के साथ आपको एक बैग भी देखने मिल जाएंगा एक अच्छा पैरा बैग आते हैं जो कि आप helmet जिसमें आप carry कर सकते हो सो हम लोग ने अब भी सब कुछ कवर कर लिया इस helmet के बारे में इसके अलवा भी अगर आपको कुछ जानकारी चाहिए रहेगा तो आप हमें नीच कंप्रमाइज नहीं करना है तो उनके साथ ये वीडियो जरूर शेयर कीजेगा आपके फ्रेंड्स फैमिली के साथ और उनको भी बता दीजेगा इस helmet के बारे में सो थैंक यू सोबच पॉच पॉचिंग दिस वीडियो लब्यो आल हैश्टाइग यह अप्योर राइग